नमस्कार, मेरे प्यारे भाईयों और बैनों को मंगानी तेजिस का नमस्कार आज मैं आपको शिक्षा के बारे में कुछ विचार सुनाऊंगा हम सब लोग चानते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू सरी रहा है इसलिए सुमामी वेकानन जी ने लिखा है हमें ऐसी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ती बड़े बुद्धी का विकास हो और मनुष अपने पेरो पर खड़ा हो सगी दोस्तों शिक्षा के बगर मनुष एक पशु समान है हमारे देश में शिक्षा परात करने के लिए बहुत सा स्कूल और कॉलेज है और सरकार की तरफ से उच्षा के लिए अलग-अलग यूनिवर्स्ती का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन लोगों ने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमे शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरह की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रोशन किया है अगर इसमें कोई महत्वा पुरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्चित शिक्षा जैसे हमारे पूर्वर राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब गर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के महत्वा को समत्ते हुए अपना पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये गए प्रेयसों से उन्होंने बहुत सारे आविशकार किये अगर यह सब वो कर पाई तो इसमें सबसे बड़ा योगतान शिक्षा का है शिक्षा के बगए इंसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हरे एक शेत्रम में तोब उनन है कुछ लोग ऐसा सोते हैं कि मुझे अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं करने क्योंकि मुझे कोई नोकरी थोड़ी न करने है लेकिन यह सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छी नोकरी करे बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान प्रदान करना है जिससे आप किसी भी सेत्र में उन्नाती कर सके इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जिवन में शिक्षिक होना बहुत चरूरी है इससे हमारा देश आगे वड़ेगा समाज आगे वड़ेगा इसलिए दोस्तों पड़ेगा इंडिया तभी बड़ेगा इंडिया धन्यवाद नमस्कार मेरे प्यारे भाईयों और बैनों को मंगानी तेजिस का नमस्कार आज मैं आपको शिक्षा के बारे में कुछ विचार सुनाओंगा हम सब लोग जानते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू से रहा है इसलिए सुमामी वेक अनन जी ने लिखा है हमें ऐशी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ति बड़े बुद्धी का विकास हो और मनुष अपने पेरोपर खड़ा हो सब्सक्राइब दोस्तों शिक्षा के बगर मनुष्य एक पश्यों समान है हमारे देश में शिक्षा परात करने के लिए बहुत सा स्कूल और कॉलेज हैं और सरकार की तरफ से उच्षा के लिए अलग-अलग यूनिवस्ति का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन लोग उने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमें शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरह की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रोशन किया है अगर इसमें कई महत्वरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्ष शिक्षा जैसे हमारे पूर्वर राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब घर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के मैत्वा को समत्ते हुए अपना पूरा ध्यावन अपनी पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये प्रेयस से उन्होंने बहुत सारे आविश्कार किये अगर यह सब वो कर पाई तो इसमें सबसे बड़ा योगतान शिक्षा का है शिक्षा के बगए निसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हरे एक शेत्रम में तो पुनण है कुछ लोग ऐसा सोते हैं कि मुझे अच्छी शिक् आप करके अच्छी नोकरी करें बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान प्रदाय करना है जिससे आप किसी भी सेत्र में उन्नाती कर सगें इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जीवन इसलिए दोस्तों परेगा इंडिया तब परेगा इंडिया तन्यवाद्